ऐसे वक्त में हम कह सकते हैं कि वो 304 है। वही टेस्ट जब हम 202 पे करते हैं तो हमें चिंगारियाँ बहुत ज़्यादा वैसे तो हम घर के लिए जो रेलिंग्स का इस्तेमाल करते हैं, वो Stainless Steel की बनी होती है। और इस Stainless Steel में वैसे तो दो टाइप होते हैं। एक होता है 202 और दूसरा होता है 304 वैसे तो और भी टाइप्स होते हैं, परंतु इन दो ग्रेड का ज़्यादा करके इस्तेमाल किया जाता है। वैसे तो आमतौर पे इन दोनों के बीच में फ़र्क बता पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि दिखने में ये दोनों एक समान दिखाई देते हैं। परंतु जब बात आती है इसके रेट की तो 304 के रेट थोड़े से ज़्यादा होते हैं और 202 के रेट जो है वो कम होते हैं। और कभी-कभी होता ऐसा है कि लोग जो है 202 को लगवा देते हैं और 304 के पैसे आपके पास से ले लेते हैं। तो ऐसी धोखाधड़ी से अगर आप बचना चाहते हो, जानना चाहते हो कि क्या फ़र्क होता है इन दोनों के बीच में, जो कि आप साइट के ऊपर दो चार टेस्ट के बाद आसानी से बता पाओगे कि कौन सा 304 ग्रेड का स्टील है और कौन सा 202 का स्टील है। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है कि 304 हमें कहाँ लगाना चाहिए और 202 हमें कहाँ लगवाना चाहिए। जैसा कि हमने देखा कि ये दो टाइप है, जिसमें से 304 जो है, जिसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा है, परंतु वो जो है, वो बाहर लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट साबित होता है। जहाँ पर आपके मौसम का मार और पानी का संपर्क ज़्यादा आता है, वहाँ पर आपको 304 लगवाना चाहिए। वहीं पर अगर हम बात करते हैं अंदरूनी स्टील के लिए आप 202 का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसका कि ज़्यादा पानी और मौसम की मार से संपर्क नहीं आता है और इसकी कॉस्ट थोड़ी सी कम होती है। अब बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट की, जिससे कि आपको पता चलेगा कि ये 304 है या 202 है। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है, जो कंपनी का लोगो होता है उसके नीचे क्लियरली मेंशन होता है कि वो 304 ग्रेड का स्टील है। वीडियो में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर क्लियरली लिखा गया है 304 और जहाँ पर 202 है वहाँ पर जेटी लिखा गया है। अब ये फ़र्क तो आपको पता चल गया। दूसरा टेस्ट हम जिसके बारे में देखेंगे जो कि है एसिड टेस्ट, यानी कि ग्रेड टेस्टर जिसे कहा जाता है। अब ये ग्रेड टेस्टर यानी कि ऐसी एक बोतल आपको मिल जाती है बाजार में, जिसकी मदद से आप आसानी से जान पाते हो कि कौन सा 304 है और कौन सा 202 है। इस एसिड की एक बूंद, जैसे कि आप अगली इमेज में देख रहे हो, पहली बूंद जब हम 202 पे डालते हैं तो उसका कलर जो है थोड़ी देर बाद रेडिश होने लगता है और वहीं पर 304 पर आपको कोई भी फर्क दिखाई नहीं देता है। यानी कि अगर एसिड का कलर लाल होने लगे तो इसका मतलब यह है कि वो 202 है और कलर में कोई भी डिफरेंस नहीं आता। एसिड का कलर अगर हरा है तो वो हरा ही रहेगा। ऐसे वक्त में हम कह सकते हैं कि वो 304 है। अब ये सबसे कारगर तरीका है जिससे कि आप जान पाते हो कि ये 304 है या 202 है। अब बात करते हैं अगले टेस्ट की, जो कि है स्पार्क का टेस्ट। अब जैसा कि आप अगली इमेज में देख रहे हो, यहाँ पर हम पहले कट करके देखेंगे 304 को। जब हम 304 को कट करके देखते हैं तो हमें यह चीज पता चलती है कि जो चिंगारियाँ है वो बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है, पतली है और उनका कलर जो है हल्का सा लाल और नारंगी है। तो इससे हमें पता चलता है कि ये 304 है। वही टेस्ट जब हम 202 पे करते हैं तो हमें चिंगारियाँ बहुत ज्यादा प्रमाण में दिखाई देती है और तो और चिंगारियां लंबी होती है, जिनका कलर पीला होता है। अगर स्टील कट करते समय आपको ये चीज दिखाई दे तो वो 202 ही हो सकता है। तो ये चीज तो आपको समझ में आ गई, यानी कि अगर आपके पास एसिड ग्रेड टेस्टर भी नहीं है तो भी आपको जल्दी से पता चल जाता है। अगली बात करते हैं हम कीमत की। जैसे कि मैंने आपसे पहले भी कहा कि 304 की कीमत जो है वो ज्यादा होती है और 202 की कीमत जो है वो कम होती है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो कि है निकल का प्रमाण। अगर हम बात करते हैं 304 की, तो 304 में लगभग 8 से लेकर 10 प्रतिशत निकल होता है और 202 में वही निकल का प्रमाण 4 से लेकर 6 प्रतिशत तक होता है। जैसा कि हमने इस वीडियो में देखा है दोस्तों, 304 जो है वो अत्यधिक जंग रोधक है और टिकाऊ भी होता है, परंतु वो बाहरी इस्तेमाल के लिए ठीक है। पर अगर आप अंदरूनी चीजों के लिए Stainless Steel का इस्तेमाल करने वाले हैं तो आपके सामने 202 एक अच्छा ऑप्शन आ जाता है। अगर उस स्टील का पानी के साथ ज्यादा संपर्क नहीं आता है, जैसे कि आप अंदरूनी जीने के लिए एसएस की रेलिंग लगाने वाले हो, तो ऐसे वक्त में आप जो है 202 का इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों, इन टेस्ट से आपका ये फायदा जरूर होगा कि आप जो है अगर 202 लगाते हो तो 202 के ही पैसे देते हो, और अगर आप 304 ग्रेड वाला लगाते हो तो 304 के पैसे देते हो। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं आज की सिचुएशन में अगर इन दोनों के कॉस्ट की, तो अब ये कॉस्ट डिपेंड होता है आप कौन सी रेलिंग लगा रहे हैं, कितने साइज का पाइप लगा रहे हैं। पर एक टेंटेटिव आइडिया आने के लिए मैं आपको बता देता हूं कि 304 के आज की सिचुएशन में रेट है छह सौ पचास रुपए रनिंग फीट और 202 के रेट है पांच सौ रुपए रनिंग फीट, यानी कि आप देख सकते हैं डेढ़ सौ रुपए का फर्क यहां पर आ जाता है। तो दोस्तों, ये कुछ टेस्ट थी जो कि आप चेक करके देख सकते हो जब भी आप अपने घर के लिए एसएस की रेलिंग लगवाते हो ऐसे समय में। तो मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह के कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोस के लिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए और ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।